भारत जिस तेजी के साथ एक प्रोग्रेसिव और एकॉनमिक पावर के रूप में उभर कर सामने आया है, उसी तरह अब हमारे देश को परियावरण यानि एन्वायमेंटली कॉंशिस और एन्वायमेंटली सैवी भी बनना होगा. पल्यूशन के सबसे बड़े कारणों में और्गैनिक फूर्ट बेस्ट या जैविक कच्रे की अंसेग्रिगेटड डंपिंग है. इस प्रकार के अंट्रीटड वेस्ट को फ्री लैंड्सकेप्ट एरिया या लैंड्फिल्स में डालने से ना सिर्फ सॉयल और लैंड से ज्यादा वेस्ट जेनेरेट कर रहे हैं तो सरकार के स्वच भारत अभियान के अंतरगत आपको और्गैनिक वेस्ट मशीन लगाना अनिवारे हैं. मेरा नाम सूर्य विक्रम सिंग है, मेरी कंपनी का नाम है SMS हाइड्रो टेक, हम लोग वेस्ट रिसाइकलिंग मशीन बनाते हैं, जो की और्गैनिक फूड वेस्ट, हॉर्टी कल्चर वेस्ट, एग्रिकल्चर वेस्ट को 24 घंटे में कंपोस्ट में कंवर्ट कर देती हैं. ये फुली ऑर्टोमाटिक अऊर्गैनिक वेस्ट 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 मशीन 24 घंटे के अंदर जैविक कचरे को विभाचित और डिगमपोस्ट करके इसे कॉमपोस्ट या खाद में तबदील कर देता है। ये compost to waste machine, in-built shredder, composting tank with humidity sensor, heater, mixing blades, moisture control system और air ventilation system के साथ fitted होती है जो की 24 घंटे के अंदर किसी भी तरीकी का अपना बायो डिग्रेड़ेबल किचेन वेस्ट जिस भी चीज को सडाया गलाया जा सकता है उसको compost में 24 घंटे में convert कर देती है ये हमारी machine जो है in-built shredder के साथ आती है shredder का मतलब है अगर आप कोई भी इसके अंदर input डालते हैं जो की bio-degradable है वो उपर से feed किया जाता है और shredder जो है उसको छोटे-छोटे pieces में cut down कर देता है तो 200 kg per day की machine को hardly 1.5 घंटा लगता है feed करने के अंदर तो उपर shredder से जब feeding हो जाती है आप shredder को बंद कर देते हैं और उसके बाद machine fully automatic है जो की अपने आप सारी चीजें control करती है machine के अंदर in-built sensor लगे होए है जो की machine का temperature pressure और अंदर किस तरीके का climate ज़रूरी है हमारे organic bio-degradable food waste को decompose करने के लिए वो वैसा temperature pressure और climatic conditions को maintain करती है हम अपने organic food waste के साथ 10-15% ratio में या तो आप सूखे पत्ते डाल दे या आप sawdust डाल दे जो लकडी का बुरादा होता है तो machine natural 100% natural तरीके से बिना किसी chemical बिना किसी enzyme के आपको naturally बहुत अच्छी quality की खाद provide करा के दे सकती है जैसे 24 गंटे का साइकल पूरा हो जाता है आप ये खाद डिरेक्ली यूज कर सकते हैं बाकि अगर machine काफी सारी situation ऐसी होती है जहां पर सूखे पत्ते नहीं अवेलेबल हो पाते है या फिर sawdust नहीं अवेलेबल हो पाती है तो उस केस में machine के अंदर flexibility है कि machine को एंजाइम्स, natural enzymes के throughby decomposition process में डाला जा सकता है natural enzymes के अगर हम बात करें तो पोल्ट्री वेस्ट एक बहुत अच्छा natural enzyme है और इसी तरीके से market में 100 rupees a kg के हिसाब से natural enzymes भी अविलेबल है जो कि 10 से 15 दिन में बस एक बार जरूत पड़ती है आप sawdust थोड़ी सी डाल के जैसे 200 kg की ये machine है आप 20 से 25 kg sawdust डाल के थोड़ी से 10 ग्राम के करीब वो enzymes यूज़ करें तो 15 दिन तक आपको जो है होटीकल चर्वेस या sawdust का नया फीडिंग करने की सरोत नहीं पड़ेगी तो multiple flexibility है machine की इसके लावा machine में फीडिंग करने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना होता है आप मशीन को 24 घंटे के लिए on चोड़ देते और उसके बाद machine अपने आप सारा प्रोसेस करती है और 24 घंटे के बाद आपकी automatically भाद निकलाती है इस machine को operate करना बहुत आसान है इस machine के सारे controls और display buttons machine के सामने ही लगे होते हैं और इसको operate करने के लिए आपको किसी खास operator की जरुरत नहीं है आप आराम से एक unskill labor को भी 2-3 दिनों की training देकर इस machine को चलाने के लिए पूरी तरह तयार कर सकते हैं यह organic waste to compost machines, nurseries, bankway halls, canteens, restaurants और housing societies के लिए उप्युक्त हैं और यह असानी से organic food waste, horticulture waste और agriculture waste को compost कर देती हैं organic waste to compost machines की कीमत इनकी capacity के हिसाफ से तै की जाती है एक 25 किलो की basic machine की कीमत तकरीबन धाई लाग रुपे है और 200 किलो capacity वाली machine की कीमत 6,45,000 रुपे है organic waste to compost machine को रखने के लिए बहुत ज्यादा area की जरुरत नहीं परती आप एक 200 किलो की capacity वाली machine को असानी से 6,6 feet के area में basic shelter लगा कर रख सकते हैं organic waste to compost machine size में बहुत ही compact होती है ये composting process completely noiseless और odorless होता है और इसके इस्तमाल से हवा में कोई harmful gases release नहीं होती एक 200 किलो organic waste to compost machine 24 घंटे चलने के लिए तकरीबन 10 से 15 unit electricity consume करती है और ये 2 HP motor पर असानी से चलाई जा सकती है एक द्रन संकल्प के साथ आप भी अपना विवसाय स्टार्ट कर सकते हैं और अपने entrepreneurship के सफर को आगे बढ़ा सकते हैं और इसमें आपका साथ देगा IID, Institute for Industrial Development आपको आपके business idea की core knowledge, expert episodes, bankable project report और live workshop प्रोवाइड कराता है इसके साथ साथ business registration support भी प्रोवाइड कराता है और details जानने के लिए हमारे contact number या links के द्वारा हमसे संपर्ग करें ऐसे ही और business ideas और उनकी documentary देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और bell icon को दबा कर notification प्राप्त करते रहे